अगर आपके घर में भी डॉग है तो आपने ये नोटिस किया होगा कि वो अपनी पूच को हिलाते रहते हैं लेकिन क्या आपको ये पता है कि वो अपनी पूच को क्यों हिलाते हैं जैसे कि अगर dog की पूँच right direction में हिलती हुई दिखे तो वो काफी खुश और खेलने के mood में है और अगर left direction में हिलती हुई दिखे तो dog काफी sad और negative feelings को महसूस कर रहा है वही अगर dog की पूँच पीछे के दोनों पैरों के बीच कुछ इस तरह से हो तो dog काफी डरा हुआ है लेकिन अगर dog की पूँच नीचे की तरफ दोनों टांगों से दूर कुछ इस तरह से है तो इसका मतलब है कि dog बहुती शान्त और normal है और अगर डॉक की पूँच बिल्कुल स्ट्रेट है तो इसका मतलब है कि वो किसी डॉक को डराने की कोशिश कर रहा है वैसे आपके डॉक का नाम क्या है कमेंट करके जरूर बताना